अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत होंगे। तो दोस्तों फाइनली एक और नया रूल आ गया है सऊदी अरबिया जाने के लिए। जो लोग भी नया वीज़ा पर जा रहे हैं उनके लिए नया रूल 29 मई 2023 से लागू हो जाएगा। क्या है नया रूल, इसके बारे में आपको ज़रूर बताऊंगा और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको पूरी हर एक चीज़ समझ में आएगी, क्या क्या चीज़ रूल चेंज हुए हैं और अभी कितना मुश्किल होने वाला है सऊदी अरब जाना, सारा डिटेल आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो होता यह था कि पहले जो रूल था सऊदी अरब जाने के लिए, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होती थी लोगों को। बस क्या करते थे लोग, वीज़ा आने के बाद मेडिकल कराए, मेडिकल करा के मेडिकल का रिपोर्ट उठा कर ले जाकर एजेंट को या फिर ऑफिस में दे दो और अपने घर चले जाओ। उसके बाद एजेंट का काम होता था वो आपका वीज़ा वगैरह स्टम्प करवा कर आपका सारा काम करवाने का जो भी जिम्मा होता था एजेंटों के साथ। लेकिन अभी भी एजेंटों का ही है, लेकिन जो नया रूल चेंज हुआ है जो 29 मई, इसी महीने के 29 मई 2023 से लागू होने वाला है, वो रूल ये है, अभी आपको मेडिकल कराने जाना है, मेडिकल करा के आने के बाद, मेडिकल में फिट होने के बाद आपको अपना सारा डॉक्यूमेंट लेकर जाना होगा बीएफएस सेंटर, चाहे कहीं भी हो, दिल्ली में भी है, मुंबई में भी है, लखनऊ में भी है और भी जब बहुत जगह है जहाँ पर भी आपका बीएफएस सेंटर है वहाँ पर जाना होगा। वहाँ पर जाने के बाद आपको वहाँ पे एक बायोमेट्रिक फिंगर लगाना होगा अपना। जब आप वहाँ से अपना फिंगर प्रिंट लगा कर, जब वहाँ पे फिंगर प्रिंट आपका लग जाएगा, उसके बाद से आपका सारा डॉक्यूमेंट लेकर अपने ऑफिस के पास जाएंगे। उसके बाद ही वो आपका फाइल बनाकर उसको visa stamping के लिए आपका passport भेजेगा। अगर आप ये काम नहीं करेंगे, अगर फिंगरप्रिंट नहीं लगवाएंगे, फिर आपका visa स्टाम्प नहीं किया जाएगा। इस बात को आप समझ लें और अच्छे से समझ लें। इसमें और भी बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं, बहुत सारे और भी आगे परेशानियां क्या होने वाली है, ये सारे सारा डिटेल्स मैं वीडियो आपको कल बताऊंगा और कल बनाऊंगा। ये जो नया अपडेट आया था इसके बारे में मैंने तो आपको बता दिया, ये ये अपडेट है, ये एजेंटों को नहीं करना है, ये फिंगरप्रिंट आपका लगेगा, एजेंटों का नहीं लगने वाला है, ठीक है। ये, ये चीज़ आप सुन लीजिए। और ये भी सुन लीजिए कि अभी जो ऑफिस वाले काम कर रहे हैं ऑफिस वाले ही काम करेंगे सारा काम, लेकिन जो अभी कॉन्ट्रैक्ट जो बात हुई है बीएफएस से भी हुई है, यानी बगैर बीएफएस के वो लोग visa स्टाम्प नहीं करवा पाएंगे। तो अभी फ़िलहाल के लिए बहुत मुश्किल हो गया है visa stamping, क्योंकि बीएफएस सेंटर अभी मालूम है कितने हैं, एक है या दो हैं या कितने हैं लखनऊ में से हर जगह। तो जाहिर सी बात है अभी बीएफएस सेंटर में भी भीड़ जमा होगी, लोगों का फिंगर लगना बहुत दिक्कत करेगा, क्योंकि सारे लोग एक ही सेंटर में जाएंगे जाएंगे फिंगरप्रिंट लगाने के लिए, तो उनको और भी ज़्यादा परेशानियां बढ़ जाएगी और भीड़ बहुत ज़्यादा होने वाली है। और हो सकता है आपका इसमें टाइम भी वेस्ट हो, हो सकता है एक दिन भी लग जाए, दो दिन भी लग जाए, हो सकता है आपको उसमें अपॉइंटमेंट लेना पड़े। जहाँ तक मुझे पता है कि उसमें अपॉइंटमेंट नहीं लेना पड़ेगा, लेकिन इसका पूरा डिटेल मैं आपको अगले वीडियो में, कल के वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा, ताकि आपको पूरी जानकारी आपको वहां से हासिल हो सके।
तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहेंगे, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी इसके हवाले से। और सबसे पहले अपडेट, जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में पता चल जाती है, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। दो व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, दोनों में से किसी एक में आप ज्वाइन हो सकते हैं और ज्वाइन होकर आपका कोई भी सवाल हो, कोई भी जानकारी हो, आप वहां से हासिल कर सकते हैं। उसमें आपका कोई भी पैसा, कोई भी एक भी पैसा देने की उसमें ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आपको बस वहाँ पे जाकर फ्री में ज्वाइन होकर आपका जो भी सवाल हो उसका सवाल का जवाब मिल जाएगा। ज़रूरी नहीं कि आप आपने सवाल किया आपको तुरंत जवाब मिल जाए। जो आदमी उस सवाल का जवाब जानता होगा वही देगा, जब वो देखेगा मैसेज को तो दे देगा, या मेरी नज़र पड़ेगी तो मैं ही दे दूँगा। तो वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।